नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Tanwar Technical Music. वीडियो को स्किप करने से पहले आप लोग पहले जो मैं बता रहा हूं उसको सुन लीजिएगा ध्यान से। जो आज मैं आपको Patch Editing बताने जा रहा हूं, 10 कॉन्गो के पैटर्न मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हुए हैं अपने चैनल पे, जो 2 से 3 दिन पहले अपलोड किया था, और उसके बाद जस्ट अपलोड किया है मैंने झनकार कॉन्गो का पैच। उन दोनों पैचेस की आज मैं एडिटिंग आपको शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। और इस जो पैच पे नाम लिखा हुआ है जिंदगी के सफर, जिंदगी के सफर में एक सॉन्ग है जिसको भी मैं अपलोड करूंगा जल्द ही। तो मिक्स करके अगर मैं आपको बताऊं तो 3 पैचेस की एडिटिंग आपको शेयर करने जा रहा हूं। एक तो ये जो कॉन्गो के 10 पैटर्न मैंने प्ले किए थे वो इसी पैटर्न में, इसी पैच के अंदर मैंने प्ले किए हैं, ठीक है। तो सेम एडिटिंग रहेगी जिंदगी के सफर वाले सॉन्ग की भी और 10 कॉन्गो के जो पैटर्न बनाए हैं उसकी भी एडिटिंग बिल्कुल सेम रहेगी एज it is. और जो झनकार वाला है उसका पैच की एडिटिंग थोड़ी सी डिफरेंस है उसमें, ठीक है। तो वो मैं आपको बता दूंगा अभी थोड़ी देर में। तो चलिए पहले सीख लेते हैं एडिटिंग। अगर आप लोगों ने इसकी प्लेइंग नहीं देखी अभी तक तो आप लोग को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप, या आप डायरेक्ट मेरी वीडियोस में जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए एडिटिंग स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले अगर बात करें एफएक्स की, तो एफएक्स मैंने रखा है रिवर्ब। अंदर की बात करें तो रिवर्ब टाइप रखा है स्टेज 1, प्रीडिले 0.1, टाइम रखा है 64, बाईपास रखा है डैम, लो वेट हाई दोनों गेन को रखा है मैंने 0, लेवल 127। किस पैड में कितना इफेक्ट्स डाला है ये जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। अब बात करते हैं पैड की। ये फर्स्ट पैड है, इसका इंस्ट्रूमेंट आप देख सकते हैं, ठीक है, एच एस में मिल जाएगा। म्यूट ग्रुप ऑन है 6 करके, डायनामिक ऑन, अंदर के रेटिंग सब कुछ 0 है, कुछ भी नहीं रखा है मैंने, ठीक है। वॉल्यूम 55 ओनली। अंदर से मैंने इसको हाफ ओपन किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें सेकंड पैड की, तो सेकंड और थर्ड पैड पे दोनों पर सेम इंस्ट्रूमेंट है, सेम लेयर है, सेम एडिटिंग है, बस ट्यूनिंग का फर्क है। देखिए पहले आप सेकंड पैड देख लीजिए, कॉन्गो है ए बैंक में, बी में है हमारा मरकस, और mute group on, dynamic off, ठीक है। सेम हमारा थर्ड पैड पे भी है। आप यहाँ पैड काउंट कर पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। ये पैड है तो ये थर्ड है, ये, ये सेकंड पैड है, ठीक है। तो दोनों में सेम इंस्ट्रूमेंट आप चेक कर पा रहे हैं। अंदर की एडिटिंग की बात करें तो थर्ड पैड पे एडिटिंग में बस ये है, ठीक है। थर्ड पैड एडिटिंग ये है, ट्यूनिंग केवल 1300 है ए बैंक में और 800 है बी बैंक में, मतलब कि सॉरी सेकंड पैड पे, ठीक है। 1300 थर्ड पैड की है और 800 है केवल सेकंड पैड की, और बाकी सारा कुछ एडजेक्टिव है, ट्यूनिंग व्यूनिंग सब कुछ सेम है, ठीक है। ये सेकंड पैड है अपना और ये थर्ड पैड है, ठीक है। तो थर्ड और सेकंड पैड दोनों सेम है। अभी बात करें फोर्थ नंबर पैड की, तो फोर्थ नंबर पैड पे केवल मैंने टॉम रखा है, और सेकंड जो बैंक है इसका, सेकंड वाला बैंक जो है सेम है इसका भी, ठीक है। सेकंड बैंक में सभी के सेम है इंस्ट्रूमेंट सेम, ठीक है। तो सेकंड बैंक में किसी का कुछ चेंज नहीं किया मैंने।
बाकी इसमें टॉम रखा हुआ है, म्यूट ग्रुप ऑफ है, डायनामिक ऑन है। ट्यूनिंग देख लीजिए, सब कुछ जीरो है, सब कुछ zero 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 zero. Volume A का नब्बे और बी का सत्तर, ठीक है। अगर बात करें फिफ्थ नंबर पैड की, तो फिफ्थ नंबर पैड पे मैंने दो इंस्ट्रूमेंट यूज किए हैं। सेकंड में सेम है मरकस, फर्स्ट बैंक में रखा है फाइबर किक, जो कि तीन नंबर पर मिलेगी आपको, म्यूट ग्रुप डायनामिक ऑफ दोनों का। अंदर की ट्यूनिंग की बात करें तो हंड्रेड है माइनस करके ट्यूनिंग, और इसके बाद सब कुछ जीरो जीरो जीरो। फिर टोन कलर एल सोलह रखा है, बाकी सब कुछ जीरो है। वॉल्यूम हंड्रेड है ए बैंक में, बी का पिछहत्तर केबल, ठीक है। इसके बाद अगले पैड की बात करें तो अगले पैड पे मैंने सेम इंस्ट्रूमेंट रखा है बी बैंक का, ए बैंक में रखा है केबल। पी सी वन के अंदर मिलेगा आपको जीरो जीरो एट नंबर पे बोंगो एच ओपन, और इसका mute group dynamic, mute group off है, डायनामिक ऑन है। ट्यूनिंग दोनों की सेम है बिल्कुल, तीन सौ माइनस करके सब कुछ जीरो। उसके बाद वॉल्यूम हंड्रेड है ए बैंक में, बी का है अपना सेवेंटी फाइव सेम। और यहाँ पे मैंने एक बैंक यूज की है सेवन्थ नंबर पैड पे। सेवन्थ नंबर पैड पे जो बैंक है उसका नाम है पीसी थ्री के अंदर आपको मिलेगा सेम एट्टी वन नंबर पे मरकस, और म्यूट ग्रुप इसका ऑन है सिक्स करके, डायनामिक ऑफ। अंदर की ट्यूनिंग की बात करें तो माइनस थ्री हंड्रेड है सेम, और वॉल्यूम सेवेंटी फाइव जैसे सभी में था, ठीक है। एट नंबर पैड की अगर बात करूं तो एट नंबर पैड पे जो रखा है मैंने वो है क्लैप रखे हैं, लाइव क्लैप ए बैंक में, ठीक है, एफ एक्स के अंदर मिलेगी, और बी बैंक में रखा है क्लैप थ्री। तो दोनों क्लैप को मैंने मिक्स किया है, म्यूट ग्रुप ऑफ किया है, डायनामिक ऑन है। ट्यूनिंग की अगर बात करें तो माइनस टू हंड्रेड है बी बैंक की ट्यूनिंग, जीरो है एक ही, बाकी सब कुछ देख सकते हैं आप। फिफ्टी है सॉफ्ट अटैक ए बैंक का, और सब कुछ जीरो, एट्टी फाइव दोनों का वॉल्यूम सेम है, ठीक है। सो गाइज ये थी हमारी दस कॉन्गो के जो लेसन मैंने आपको बताए थे, और जिंदगी के सफर में एक सॉन्ग मैं अपलोड करूंगा उस पैच की एडिटिंग, ठीक है, मीन्स दो पैचेस की एडिटिंग है इसी में। सो अगर अब बात करते हैं अगले पैच की, जो कि मैंने आपको बताया था, जिसमें मैंने आपको सिखाया था कि झनकार वाला जो पैच मैंने आपको बताया था, ठीक है, उसकी एडिटिंग देख लेते हैं एक बार अब। तो ये है my favourite, ठीक है। देखिए इसमें मैंने रखा है एफएक्स, ये रखा हुआ है कंप्रेसर के नाम से, ठीक है। कंप्रेसर अंदर के एडिटिंग की बात करें तो थ्रेशोल्ड जीरो है, मेकअप फाइव है, रेसो आठ रेसो वन है, अटैक पांच है, रिलीज बीस और लो और हाई गेन जीरो, ठीक है। किस किस पैड में एफएक्स ऑन किया है, सारे ही पैड का एफएक्स मैंने ऑन किया है, ठीक है। अब बात करें इंस्ट्रूमेंट की, तो ये फर्स्ट पैड है, आप देख सकते हैं किक के साथ मैंने क्रैश यूज किया हुआ है, जो आप अपने अकॉर्डिंगली रख सकते हैं कोई भी, ठीक है। ये देख लीजिए, mute group on, dynamic off, अंदर के रेटिंग कुछ नहीं रखी है मैंने ट्यूनिंग, बस एच रखा है टोन कलर में, फाइव ए का, एल रखा है बी का, ठीक है, और पिच स्वीप जीरो, वॉल्यूम एट्टी फाइव और हंड्रेड रखा है। इसके बाद बात करें अगले पैड की, तो ये हमारा इलेक्ट्रिक स्नेयर रखा है सेकंड पैड पे, ठीक है, mute group dynamic, mute group off, dynamic on, ट्यूनिंग देखें तो ट्यूनिंग तो दो सौ रखी हुई है प्लस करके, बाकी सब कुछ ज़ीरो है। मफलिंग ज़ीरो, सॉफ्ट अटैक टेन रखा है, ठीक है। Tone colour zero, pitch sweep minus पंद्रह है, वॉल्यूम हंड्रेड, ठीक है। अगले पैड की अगर बात करी जाए तो अगला पैड है हमारा थर्ड नंबर पैड, और थर्ड नंबर पैड में दो बैंक मैंने यूज की हुई है, सेवेंटी फाइव पीसी वन का और पीसी वन का ही वन वन एट, ठीक है। तो दो इंस्ट्रूमेंट यूज किया। म्यूट ग्रुप ऑफ है, डायनामिक ऑन। अंदर के रेटिंग की बात करें, ट्यूनिंग जीरो है, मफलिंग ए की है तीस, बी की जीरो, बाकी soft attack tone colour zero है। पिच स्वीप की अगर बात करें तो प्लस हंड्रेड रखा हुआ है, ए बैंक का जीरो है, बी का, और दोनों का वॉल्यूम लेवल है जीरो। पैन दोनों का सेम, बाकी सब कुछ सेम, ठीक है। फोर्थ पैड की अगर बात करें तो मैंने क्लैप के साथ में यहाँ पे यूज की हुई है किक। क्लैप है आपको नाइन नंबर पे मिल जाएगी एफएक्स के अंदर जीरो जीरो नाइन, और किक टू रखी हुई है, किक टू रखी हुई है मैंने, किक टू रखी हुई है मैंने आ, इसके अंदर बी बैंक के अंदर। Mute group off dynamic on, tuning दोनों की same, muffling same, soft attack zero, tone colour L ten रखा है केवल बी बैंक का, बाकी सब कुछ जीरो है, वॉल्यूम दोनों का सेम है। इसके बाद अगर बात करें हम फिफ्थ नंबर पैड की तो कॉन्गो रखा है केवल पीसी टू का, और mute group dynamic, mute group off dynamic on. अंदर के रेटिंग की बात करें तो आठ सौ रखी हुई है, ये अपने अकॉर्डिंग आप स्केल कर सकते हैं। Muffling zero, soft attack zero, tone colour L पच्चीस, पिच स्वीप जीरो, वॉल्यूम हंड्रेड, ठीक है। बी बैंक की अगर बात करें तो बी बैंक में सेम कॉन्गो रखा हुआ है, बस ट्यूनिंग का फर्क है। और सॉरी मतलब seventh number pad, six number pad की अगर बात करें तो सिक्स नंबर पैड पे मैंने सेम कॉन्गो रखा है फिफ्थ नंबर का ही, बाकी ट्यूनिंग का फर्क है। और बी बैंक में इसे यूज किया है मैंने, इसका बी बैंक यूज किया है इसका, तो उसमें मैंने रखा है पीसी टू का इकतालीस नंबर पे जिल close, mute group off dynamic on. Tuning की अगर बात की जाए तो चौदह सौ है माइनस प्लस करके ए बैंक में, और बाकी सिक्स नंबर की है चौदह सौ और फिफ्थ नंबर की है आठ सौ। तो आप ये अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं जो भी आपको लगे, ठीक है। तो उसके बाद muffling zero, soft attack zero, tone colour L पच्चीस है ए का और बी का जीरो है, पिच स्वीप दोनों का जीरो, वॉल्यूम दोनों का सेम। इसके बाद अगर बात करें अगले पैड की, सेवंथ नंबर पैड की, तो जिल क्लोज रखा है इसका भी मैंने ए बैंक में, और बी बैंक में रखा है मैंने टेम्बोरिन वन एक सौ अठारह नंबर पे, mute group off dynamic on, और ट्यूनिंग बिल्कुल जीरो है, सब कुछ सब कुछ जीरो है, सब कुछ जीरो है, बस वॉल्यूम हंड्रेड दोनों का। और इसके बाद एट नंबर पैड मतलब फाइनल पैड, किक रखी हुई है ए बैंक में नाइन जीरो नाइन नाम से, और टेम्पोरिन वन रखा है बी बैंक में, mute group off dynamic on, ठीक है। और अंदर की रेटिंग सब कुछ जीरो है, बस एल पंद्रह रखा है टोन कलर ए बैंक का, एच तेईस रखा है बी बैंक का, पिच स्वीप जीरो, वॉल्यूम दोनों का सेम हंड्रेड।
सो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को दोनों ही पैच की एडिटिंग समझ में आ चुकी होगी। कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और ये एडिटिंग देखने का बेनिफिट आपको तब है जब आपने वो दोनों पैचेस सुने हुए हैं, ठीक है। आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी एडिटिंग को लेके, तो मैंने इसलिए अपलोड की है। और अभी कैसी लगी आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। अगर वीडियो नहीं देखी है अभी तक वो वाली तो जरूर जाके चेक कर लीजिए। Thank you for watching, stay tuned for more. जय हिंद, वंदे मातरम।